नमस्कार, राधे राधे, हर हर महादेव, मैं आपका Acharya Dev. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कुंभ लग्न वृश्चिक राशि के जातकों के लिए 2024 कैसा जाएगा। कुंभ कुंभ का मतलब है धनिष्ठा, शतभिषा, पूर्व भाद्रपद, तीन नक्षत्रों की एनर्जी को लेकर चलने वाले आप लोग। विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा में आपका चंद्रमा चल रहा है तो आपकी राशि वृश्चिक है। यह वर्ष शनि का वर्ष है और आपकी जो लगन है वो शनिदेव की लगन है। मूल राशि बोलते हैं इसको, शनि की, कुंभ। तो घड़ा में अमृत तत्व आने की पूरी संभावनाएँ बन रही हैं, मतलब बेहतर परिणाम प्राप्त होने के पूरे चांसेस बन रहे हैं। ना होने के पीछे कोई रीज़न नहीं है कि ना हो। इस वीडियो पे आपको पूरा वर्षफल के साथ साथ कौन ग्रह कहाँ गोचर कर रहा है, कहाँ से कब क्या चीज़ें मिलेंगी, वो सारा डिटेल में बताया जाएगा। तो चर्चा आरंभ करें उससे पहले विनम्र अनुरोध, 2023 में नहीं सब्सक्राइब किया तो कोई बात नहीं भाई, 24 में तो सब्सक्राइब कर लो। हम्म? काया राखे धर्म है, शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम। शनिदेव आपके लगन में ही चल रहे हैं और जो आधार स्तंभ है कुंभ का, शतभिषा, शतभिषा में चल रहे हैं। शतभिषा में शश योग बनाने की पूरी कोशिश करेंगे शनिदेव, ठीक है ना। आपके महादशा अंतर्दशा के ऊपर है, वरना यहाँ से बेहतर शश योग और कहीं नहीं बन सकता। कारण आपके लगन में चल रहे हैं भाई, लग्नेश लगन में चल रहा है। योग कारक जो ग्रह है वो स्वतः अपने राशि के मूल में चल रहा है। तो यहाँ से शनिदेव स्टार्टिंग जो आपकी कुंडली में कर रहे हैं शतभिषा में, 6 अप्रैल तक शतभिषा में रहेंगे। 6 अप्रैल को पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में जाएँगे। पैकिंग का नक्षत्र है इसको, क्या बोलते हैं, पैकिंग का नक्षत्र। पैकिंग की ओर बढ़ेंगे। यह नक्षत्र आपके कुंडली पे द्वितीय और एकादश भाव के कारकत्व को लेकर चलता है, मतलब धन के कारकत्व को लेकर चलता है। और धनात धर्म, धन से ही सब कुछ होता है। इस कलिकाल में, कलिकाल में नहीं, किसी भी काल में बिना पैसे के कुछ नहीं होता दोस्त, ठीक है ना। इसीलिए लक्ष्मी नारायण है, लक्ष्मी नारायण, पहले लक्ष्मी फिर नारायण। भूखे भजन न होए गोपाला। तो यहाँ से आपके जीवन में शनि महाराज धन की स्थिति को बेहतर करेंगे। शिव स्वास्थ्य भी आपका बेहतर रहेगा। गुरु का प्रभाव लेके शनिदेव बेहतर परिणाम देंगे। और इस समय गुरु धीरे से आगे बढ़ रहे हैं और 17 तारीख को सूर्य नारायण के प्रभाव में जाएंगे, मतलब कृतिका नक्षत्र में जाएंगे। कोई भी ग्रह अकेले कोई बड़ा योग नहीं क्रिएट कर सकता, ठीक है ना। उसको आप सरकार बना रहे हैं तो आपके पास पर्याप्त मात्रा में संख्या बल होना चाहिए। क्या संख्या बल होना चाहिए? तो शनिदेव वर्ष पर्यंत आपको बेहतर स्वास्थ्य दे रहे हैं। यहाँ पे ये थोड़े से अस्त हो रहे हैं सत्रह फरवरी से लेके तेईस मार्च तक, पच्चीस दिन के लिए, ट्वेंटी फाइव डेज के लिए अस्त हो रहे हैं। लेकिन सूर्यदेव स्वतः शनि के घर में आएँगे। भाई आप अपने घर में बैठे हो, कोई बड़ा व्यक्ति मिलने आपसे आए तो आप ज़्यादा परेशान नहीं होंगे। थोड़ा दबाव बन सकता है लेकिन अस्त नहीं होंगे, क्योंकि सूर्य नारायण स्वतः आ रहे हैं। फिर भी ट्वेंटी फाइव दिन के लिए थोड़ा सा प्रभाव रहेगा। इसके बाद तीस जून को ये वक्री होंगे और सत्रह नवंबर को फिर मार्गी होंगे। तो वन थर्टी नाइन डेज के लिए शनिदेव वक्री होंगे। वक्री होने के बावजूद शनि क्योंकि लगन में ही होंगे, लग्नेश लगन में ही होगा, बेहतर परिणाम देंगे। ठीक, आपके जीवन में जो आपके राशिश हैं, मतलब मंगल महाराज, वो आपके कुंडली में पराक्रम के स्वामी हैं, साथ में कर्मा के स्वामी हैं। तो राशिश क्या कहते हैं? तो लग्नेश की स्थिति तो बेहतर है, लेकिन राशिश की भी स्थिति बेहतर होगी तभी तो काम बनेगा। नौ फरवरी तक, पाँच फरवरी तक आपके कुंडली में ये लाभ के घर में है, हर तरह से लाभ। इसको बोलते हैं सेल्फ मेड योग। पराक्रम का स्वामी लाभ के घर में, तो सेल्फ मेड बनाएँगे स्टार्टिंग, मतलब स्टार्टिंग से ही आप गति पकड़ेंगे। क्योंकि शनिदेव नवंबर से ही गतिमान होना शुरू हो गए हैं, गति पकड़ रहे हैं। इसके बाद ये चले जाएँगे पाँच फरवरी को मकर में। मकर का मतलब द्वादश में, द्वादश में उच्चता मिल रही है। कभी-कभी आपको घर से, घर में काम नहीं मिलता, घर से दूर जाके बेहतर काम मिलता है। तो यहाँ पे आपके कर्मा या आपको नौकरी के क्षेत्र में दूर जाना पड़ सकता है, टीडी आपको भेजा जा सकता है, लेकिन यहाँ पे काम आपका अच्छा चलेगा क्योंकि उच्चता प्राप्त कर रहे हैं। तो थोड़ा काम ज़्यादा करना पड़ेगा, भाग दौड़ ज़्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन आप चमकेंगे। क्या होगा? चमकेंगे। और याद रखिएगा, आपके ऊपर शनि की ढैया चल रही है, तो ढैया इसीलिए चल रही है कि आपके कार्य क्षेत्र प्रगति करे, आपको तरासा जा रहा है, तो तरासने का काम शनिदेव कर रहे हैं। अतः यहाँ पे द्वादश में मंगल महाराज का गोचर, थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, भाग दौड़ ज़्यादा करनी पड़ेगी, वर्क प्लेस पे थोड़ा प्रेशर रहेगा, लेकिन यहाँ पे आप उच्चता प्राप्त करेंगे, लौट के आएंगे तो आपके लिए ताली बजेगी, ठीक है ना। अच्छे वर्कर का आपको अवार्ड दिया जाएगा।
सात मार्च को ये कुंभ में चले जाएँगे तो शनि मंगल की आपस में युति दंगल, नॉर्मल दंगल युति बनाती है, लेकिन यहाँ पे चूँकि शनि राजा हैं और मंगल मिलने जा रहे हैं तो कभी कभी क्या हो, आपको पता है आजकल जैसे चल रहा है, तो भले से पद प्रतिष्ठा में लोग आपसे नीचे हों लेकिन ऊंचाई प्राप्त कर लेते हैं, तो उनके सामने जाके जी सरकार ही करना पड़ता है, पद बोलता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे शनि का सपोर्ट मंगल करेंगे, इसलिए शनि मंगल युति में भी परेशानी नहीं आएगी। इकतीस मार्च को मीन में जाएँगे, धन के घर में जाएँगे, बंधु बांधवों से थोड़ा सा दूरी बन सकती है, मित्रों से थोड़े से विवाद हो सकते हैं, लेकिन एक जून को ये जा रहे हैं, सॉरी तेईस अप्रैल को जा रहे हैं, तो तेईस अप्रैल से एक जून तक थोड़ी सावधानी बरतिएगा। एक जून से स्वतः की राशि में जा रहे हैं, बेहतर करेंगे। उसके बाद फिर ये चले जाएँगे आपकी कुंडली में सुख की राशि में, दसम से सप्तम है, बेहतर करेंगे। छब्बीस अगस्त को मिथुन में चले जाएँगे, वहाँ भी बेहतर करेंगे। मिथुन में शत्रुहंता योग क्रिएट कर देंगे, मिथुन में नहीं, संतान के घर में जा रहे हैं, फिर भी अच्छा करेंगे, किसी तरह से दिक्कत नहीं है। छब्बीस अक्टूबर को कर्क में जाएँगे, यहाँ पे थोड़ी सी परेशानी है, यहाँ पे मंगल भी नीच राशि में चले जाएँगे, थोड़ा सा वर्किंग प्लेस पे प्रेशर बनेगा, लेकिन ज़्यादा नहीं बनेगा, क्योंकि शनिदेव लगन में ही है, वो देख लेंगे। तो शनि की स्थिति और मंगल की स्थिति दोनों आपकी कुंडली में बेहतर है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि शश योग बनने की संभावनाएँ प्रबल हैं, ठीक है। धनात धर्म, गुरु महाराज क्या कहते हैं, क्योंकि गुरु और सूर्य नारायण ही इस लगन पे पैसे ला के देंगे। गुरु महाराज दो दो धन भावों के स्वामी हैं, लाभेश हैं, साथ में द्वितीयेश हैं। स्टार्टिंग वो उन्होंने कर दिया है, मतलब इकतीस दिसंबर से ही मार्गी हो गए हैं और केतु के प्रथम नक्षत्र में मार्गी हुए हैं, जिसका नाम है अश्विनी। घोड़े की गति से दौड़ता है, तो यहाँ से आपको वो गतिमान करेंगे, दौड़ाएँगे। तीन फरवरी को वृषभ में जा रहे हैं, तीन फरवरी को भरणी नक्षत्र में जा रहे हैं। भरणी मतलब शुक्र का नक्षत्र, और शुक्र आपकी कुंडली में सुख के कारक हैं, भाग्य के कारक हैं, तो आपके सुखों की मात्रा में वृद्धि करेंगे और भाग्य को जगाने का काम करेंगे। अब इस गुरु की सप्तम दृष्टि आपके भाग्य भाव पर है और नवम दृष्टि लाभ के घर पे है, इसलिए गुरु भाग्य की वृद्धि कराने वाले हैं, लाभकारी हैं। सत्रह अप्रैल को कृतिका में जाएँगे, कृतिका मतलब व्यवसाय, यहाँ से आपका व्यवसाय गति पकड़ेगा। और जो भी ये योग बनते हैं ना, बड़े से योग, ये लोगों को लेके चलते हैं, तो यहाँ पे आप लोगों को लेके चलेंगे और कार्य व्यवसाय में आपकी प्रगति होगी। एक मई 2024 गुरु महाराज राशि परिवर्तन करेंगे, आ जाएँगे आपके सुख के घर में। तो सुख के घर में गुरु महाराज, धन का स्वामी सुख के घर में, लाभ का स्वामी सुख के घर में, तो वृद्धि होगी वाहन की, प्रॉपर्टी की, भूमि की, भवन की। इनसे संबंधित जो कार्य करना चाहते हैं उसके लिए गुरु महाराज आपको द्रव्य दक्षिणा प्रदान कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप बेहतर परिणाम प्राप्त करते हुए आगे बढ़ेंगे।
इसके बाद गुरु महाराज मृगशिरा नक्षत्र में जाएँगे और रोहिणी नक्षत्र में जाएँगे तेरह जून को। ये रोहिणी नक्षत्र में आरोहण करना सिखाते हैं, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे देखिएगा स्थूलपन ना आए, मोटापा ना आए। फिर मृगशिरा में जाएँगे, नौ अक्टूबर को अक्रिय हो जाएँगे, तो गुरु महाराज वर्ष पर्यंत आपको बेहतर फल दे रहे हैं। ठीक, गुरु के परिहार के लिए, परिहार मैं लास्ट में बताऊँगा क्या क्या सारे ग्रहों के साथ परिहार आपको क्या क्या करना चाहिए। राशि आपकी वृश्चिक है, जो कर्म भाव में अवरोध आ रहा था वो अवरोध अक्टूबर तक तो नहीं आएगा। अक्टूबर तक आपकी गाड़ी द्रुत गति से भाग रही है, मतलब इंजन सही है, रोड भी सही है, कहीं कोई ब्रेकर नहीं, कहीं टोल टैक्स नहीं, स्पीड से आप जितना निकाल सकते हैं निकालें। आपकी कुंडली में जो व्यापार के स्वामी हैं सूर्य नारायण, स्टार्टिंग में बहुत अच्छा फल दे रहे हैं, कार्य व्यवसाय अच्छा चलेगा। पंद्रह जनवरी से लेकर तेरह फरवरी तक थोड़ा रुक के काम करिएगा, यहाँ पे काम बनते बनते बिगड़ सकते हैं। पंद्रह तेरह फरवरी से चौदह मार्च तक, तेरह फरवरी से चौदह मार्च तक बेहतर फल मिलेगा। थोड़े क्रोध की मात्रा बढ़ेगी, लेकिन मान सम्मान में वृद्धि हो रही है। चौदह मार्च से तेरह अप्रैल तक बेहतर फल, तेरह अप्रैल को श्रेष्ठतम फल मिलेगा, तेरह अप्रैल से चौदह मई। तो पंद्रह जून से सोलह जुलाई, मतलब सोलह जुलाई तक सूर्य नारायण हर तरह से अच्छा फल दे रहे हैं। सिर्फ आपको पंद्रह जनवरी से तेरह फरवरी तक थोड़ा सावधानी से चलना चाहिए। उसके अलावा सूर्य नारायण से बेहतर फल देंगे। सोलह जुलाई से सोलह अगस्त दाम्पत्य जीवन में तारतम्य बना के चलिएगा। कोई नया कार्य व्यवसाय स्टार्ट करना चाहते हैं, इस काम इस समय को निकल जाने दीजिएगा, क्योंकि कोई ऐसा सगा नहीं जिसने हमें ठगा नहीं। तो यहाँ पे अगर नया कार्य व्यवसाय करना चाहेंगे तो नुकसान हो सकता है। सोलह अगस्त के बाद सूर्य नारायण चूँकि सप्तम में रहेंगे <coughs> तो वैवाहिक जीवन में वृद्धि या वैवाहिक जीवन की ओर आप बढ़ सकते हैं और यहाँ पे व्यापार में भी गति होगी। तो सूर्य नारायण वर्ष पर्यंत आपको बेहतर फल दे रहे हैं। सिर्फ दो समय आपको ध्यान देना होगा। एक तो जब ये कन्या में जाएँगे 16 सितंबर से 17 अक्टूबर तक, दूसरे जब ये कर्क में जाएँगे 16 जुलाई से 16 अगस्त तक, बकाया बेहतर लाभ देंगे। जब ये मकर में है 15 जनवरी से 13 फरवरी तक, तब नया काम नहीं स्टार्ट करना है, ये ध्यान रखिएगा। आपकी कुंडली में शुक्र महाराज आपके भाग्य के कारक हैं। शुक्र महाराज धन के स्वामी हैं। क्या कहते हैं शुक्र महाराज, भाग्य कितना सपोर्ट करेगा? तो भाई भाग्य आपका हंड्रेड परसेंट सपोर्ट कर रहा है। स्टार्टिंग से ही शुक्रदेव धनु में है, अच्छा करेंगे। द्वादश में शुक्र अच्छा ही फल देते हैं। फिर ये कुंभ में, मीन में, मेष में, वृषभ में, मिथुन में तो सात जुलाई तक श्रेष्ठ फल देने वाले हैं। शुक्र को ठीक करके रखिएगा, सात जुलाई तक थ्रू आउट आपका ग्रोथ होगा। सात जुलाई से इकतीस जुलाई तक थोड़ा सा रुका रुकावट आएगी, लेकिन उसके बाद फिर ये गतिमान हो जाएँगे। तो पूरे वर्ष पर्यंत शुक्र बेहतर फल आपको दे रहे हैं, कोई इसी तरह का संदेह नहीं है।
राहु महाराज सेकंड हाउस में बैठे हुए हैं, 6 जुलाई तक ये रेवती में रहेंगे। रेवती आपके लिए मुक्ति का है, रेवती प्रेम का है, रेवती गुप्त तरीके से लाभ का है, तो गुप्त तरीके से लाभ दे रहे हैं। शेयर मार्केट से लाभ हो सकता है, लेकिन और कुंडली चेक कर लीजिए, महादशा अंतर्दशा, ऐसा नहीं है मैंने कहा आपने लगा दिया हानि हो जाएगी, जिम्मेदारी कौन लेगा। इसलिए 60 करोड़ लोगों पे बात की जा रही है, तो प्लीज़ अकेले इस तरह का कार्य मत करिएगा, ठीक है ना, कुंडली चेक कर कर करिएगा। इसके बाद राहु मजा देंगे आपको 8 जुलाई के बाद, क्योंकि उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में होंगे। देखिए जो शश योग क्रिएट होता है ना, उसके पीछे तीन प्रमुख शक्तियां होती हैं, गुरु, मंगल, राहु। गुरु का नक्षत्र होता है शतभिषा नक्षत्र, राहु का होता है धनिष्ठा नक्षत्र मंगल का होता है। तो जब मंगल, गुरु, राहु तीनों प्रबल होंगे तभी शश योग क्रिएट होगा। इसलिए इस वर्ष शश योग आपके जीवन में क्रिएट हो रहा है। केतु महाराज की बात करें तो केतु महाराज स्टार्टिंग में मंगल के नक्षत्र में चल रहे हैं। 4 मार्च से लेकर 10 नवंबर तक ये तनाव देंगे। जीवन साथी की वाणी वीणा न हो कि बाण जैसी हो जाएगी। ससुराल वाले गुप्त तरीके से परेशान कर सकते हैं या गुप्त रोग आपको आ सकते हैं, तो पेट वोट का ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। वर्ष पर्यंत आप बेहतर फल प्राप्त करते हुए जा रहे हैं। प्रेम की स्थिति स्टार्टिंग में बहुत अच्छी है, स्टार्टिंग में प्रेम की स्थिति बहुत अच्छी है और फिर लेके आपको 10 मई से लेके जून तक की स्थिति प्रेम के लिए बेहतर है, एजुकेशन के लिए बेहतर है। तो प्रेम और एजुकेशन के क्षेत्र में भी आपका ग्रोथ हो रहा है। पूरा अगर इकट्ठा करके बात करें एक लाइन में तो 2023 के अपेक्षा 2024 बेहतर जाएगा, क्योंकि शनिदेव आपके लग्नेश आपके लगन में विराजमान है, गुरु महाराज बेहतर पोजीशन में है, मंगल भी अक्टूबर तक आपको बेहतर पोजीशन देंगे। लास्ट के दो मंथ में थोड़ी सी परेशानी आएगी। तो अगर 12 में से 10 माह अच्छा जा रहा है तो सब कुछ अच्छा है, ठीक है। बेहतर परिणाम प्राप्त करने के लिए आप अपने गुरु को मजबूत करके रखें, क्योंकि धनात धर्म, गुरु का रत्न धारण कर सकते हैं, लेकिन गुरु द्वितीयेश हैं, लाभेश हैं, इसलिए थोड़ा एक्सीडेंटल है, ठीक है ना। अपने गांव गांव में रहते होंगे तो एक गांव में एक कहावत है, खीरा सरते काटिए ताते नमक लगाए। खीरा जो होता है ना उसको सिर से काटिए, नमक लगा दीजिए, तिताई खत्म। आजकल तो सब नए खीरे आ गए हैं, उसमें तिताई नहीं रहती, पहले होता था। तो गुरु का यहाँ पे कलर चेंज कर दीजिए, सफ़ेद पुखराज ले लीजिए इंडेक्स फिंगर में, बेहतर परिणाम प्राप्त करेंगे आप, बेहतर परिणाम। या शुक्रदेव को मजबूत करके रखिए, बेहतर परिणाम मिलेगा। तो शुक्र खासकर गुरु को मजबूत करना बहुत आवश्यक है। गुरु को मजबूत करके रखेंगे, शश योग क्रिएट होगा। नीलम पहनने की सलाह मैं आपको इसलिए नहीं दे सकता कि महादशा अंतर्दशा किसकी चल रही है। यद्यपि वो आपको ये भी देखना पड़ेगा कि शनिदेव बैठे कहाँ हैं, क्योंकि द्वादशेश भी हैं, खर्च भी कर देंगे, तो गलत जगह बैठे हैं तो उस चीज़ों को खर्च कर देंगे।
बेहतर परिणाम प्राप्त करने के लिए गुरु या गुरु गुरु के मंत्रों का जाप करना, गुरु का रत्न पहनना, मंगल मंगल के मंत्रों का जाप करना, रत्न पहनने की सलाह नहीं दूँगा, वो कुंडली देख के ही तो बेहतर परिणाम प्राप्त करेंगे। शनि का वर्ष है 2024 टू टू प्लस फोर मतलब एट। शनि उनको बहुत ऊपर उठाएगा जो भूमि भवन वाहन से काम कर रहे हैं, जो ज़मीन से काम कर रहे हैं, ज़मीन से जुड़े लोगों से काम कर रहे हैं। तो आप लोगों से जुड़ के काम कर रहे हैं तो डेफिनेटली शनि आपको बेहतर करेगा। शनि उनको नहीं छोड़ेगा जो शोषित वंचित पीड़ित के लिए तकलीफ पैदा करते हैं, उनको पीड़ा देते हैं, जो चीटिंग करते हैं, शनि उनको नहीं छोड़ेगा, ठीक है ना। अच्छा, इसमें मज़ेदार बात क्या आ रही है कि दो नंबर चंद्रमा का, चार राहु का और आठ जो है शनि का, तो यह वर्ष चंद्रमा राहु शनि की एनर्जी लेके चलेगा, ठीक। तो देख लीजिए आप किसकी एनर्जी प्लस करते हैं, किसकी माइनस करते हैं। तो वृश्चिक राशि और कुंभ लगन बेहतर वर्ष जा रहा है, मुस्कुराते हुए आगे बढ़िए, शेष परमात्मा सब कुछ अच्छा करेंगे। राधे राधे।